नमस्कार विद्याथे मित्रों, मैं आप सभी का फिर्षे सब्तरश्य शंकुल में हादिक स्वागत कती हूँ हमने आगले पियर में जो कहानी का श्वाध्याई देखा था प्रश्न एक आज हम प्रश्न दो से सुरुवात करेंगे तो सभी विद्याथे मित्रों अपनी किताबे, नौटबूक और पैंसिल लेकर बेट जाए मैं जो लिखा हूँ वो लिखते जाए और इसमे टिक करना चाहे तो किताब में टिक कर दीजिए तो चलो प्रश्न दो निमन लिखीत वाक्य कौन किशे कहता है लिखिये तो प्रश्न एक है यह तेल का घड़ा मैं आपके घर रख कर जाना चाहता हूँ तो यह वाक्य कौन बोलता है अलिख वाजा वाजित से केते है दूश्रा आप अपना घड़ा तेर खाने में रख दीजिए यह वाक्य वाजित अलिख वाजा से केते है तीश्रा आप काजी की अदालत में जाईए यह वाक्य कौन बोलता है यह वाक्य लोग अलिख वाजा को केते है आप इस घड़े की जाज कीजिए यह वाक्य हशन तेलियों से केता है और पांचमा आकरी है हुजूर में तो 6 मैने पहले मक्का की यात्रा करने गया था यह वाक्य अलिख वाजा खलीफा से केता है चलो प्रश्ण तीन को आपके किये हुए प्रवास का वणन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए यह आपको सयम करना है यह होमवर्ख है यहाँ पर अपका एड्रश होना चाहिए इस तरब और यहाँ पर आप जो लिखेंगे अपने मित्र को कि आप कहां-कहां गुमने गए यह और यहाँ पर आपका नाम यह तो आप जानते हैं तो आपको लिखना है और जब मैं चेक करूंगी तब आप स्कूल में ले कराना खो क्या तुम्हारे साथ में कोई एसी घटना घटी है कि तुम्हें नियाई के लिए किशी के पास जाना पड़े पड़ा हो उस घटना को विस्तार से लिखे तमारी साथे पण आवी कोई घटना घटी होई तमारे स्कूल मा पण आवु थाई छे एक बिजा साथे लड़ाय थाई तो तमें टीचर पास जाओ ने के मारू आने आले लिदू आवे आपतो न थी तो एवी कोई पण घटना होई तो ते तमारा स्ब्दों मा तमारे लखवानी छे एटले खापन तमारे जाते लखवानों छे हमें आपने चोईसु प्रश्न ग कहानी की प्रमुग घटनाओ को इश्क्रम में लिखो की पूरी कहानी श्पष्ट हो सके जैसे हमें उधारण दिया गया है इराक में व्यापारी अलिक वाजा के पास एक हजार सोने की मुहरे इकठा होना तो एश्य ही हम लिखेंगे दूसरा वाक्या पांच सो मुहरो को तेलशे गबरे घड़े में रखना मैं यहाँ वाक्या दो रहूंगी नहीं आप सांती से सुन कर लिखिए दूसरा लिखे उस गड़े को मित्रवाजिद के तेखाने में रख आना और मक्का की यात्रा पर निकल जाना जरुरत पढ़ने पर वाजित द्वारा गड़े में से तेल निकालना और मुहरो का चुरा लेना चोथा वाक्ये लिखेंगे अलीख वहजा और वाजित में जगड़ा खलीफा शे नियाई मांगना उसके बाद खलीफा का भेश बदल कर नगर में निकलना और हसन को मिलना हशन द्वारा तेलियों को बुलाना और मुहरो की जाज का पता चलना फिर लिखेंगे अलीख वाजा को मुहरे वापस मिलना वाजित को सजा एसे हमने भी ये मुद्दे बनाए इस तरह से हम पूरी कहानी लिख सकते हैं प्रश्न चार निमनांकित कहानी के चित्रा एवं वाक्या उलट-पुलट दिये गए हैं उसको पढ़कार कहानी का निर्मान किजिए और उचित सिर्षात दीजिए ये कहानी आपको लिखना है किके ये खुब जानिमानी कहानी है हम ये कहानी बचपन से ही सुनते आये हैं तो मैं इसको जो उलट-पुलट है वो वाक्या आपको बता दूगी चित्रा नमबर तीन वो पहला वाक्या है एक देन जंगल में एक शेर आराम से सो रहा था शेर जहां सो रहा था उसके पास एक बिल था जिसमें एक चुआ रहता था वाक्या न जो पांचमा चित्रा है वो दूसरा आएगा शेर को सोया हुआ देखकर चुआ उसके पास गया वो शेर के सरीर पर चड़ा और नाचने लगा जो पहला चित्रा है वो तीश्रे क्रमा के आएगा सेर की नींद खुल गई और उसने गुस्से से चुहे को पंजे में पकड़ लिया चुहा रोते रोते बोला कुरुपा करके मुझे छोड़ दो मैं तुम्हारी मदद करूँगा अब जो चठा चित्रा है शिकारी वाला वो चोथा आएगा एक दिन एक शिकारी जंगल में शिकार करने आया उसने सी का शिकार करने के लिए जाल बिछाई दूसरे नंबर का चित्रा है वो पांच में का मांक में आएगा जाल में फसते ही सेर दहार ने लगा उसकी दहार शुनकर चुहा वहां आया और सेर को जाल में फसा देखकर अपने शाथियों को बुला कर चुहे ने सेर को जाल से छुडाया और छठा और अंतिम चित्रा आएगा चोथे नंबर का सेर को चुहे और उसके साथियों ने जाल से छुडाया और शिकारी से बचाया उस दिन से सेर और चुहा मित्र बन गए अब इस कहानी का सिर्षक क्या देंगे? सेर और चुहा दे सकते हैं और दूसरा आता है, छोटे भी बड़ों के काम आते हैं यो दो में से कोई भी सिर्षक आप दे सकते हैं अब हम देखेंगे प्रश्न पाँज निम्न लिखी त्वाक्यों में से क्रिया वाचक सब्द ढुण कर उदारन अनुशार वाक्य फिर से लिखिये जेसा के उदारन दिया गया है राधा ने शंजीर को पत्र लिखा लिखा क्या है? क्रिया राधा ने किसको पत्र लिखा? हमें उसे प्रस्णात वाक्य बनाना है अध्यापक ने बच्चो को कहानी सुनाई तो हमें क्या लखना है बच्चो को कहानी किस ने सुनाई और अंत में प्रस्णात जिन्ह किजेगा दूसरा उतर लिखिए सवाल यहाँ पर है कुत्ते कब भोक रहे थे पूरा होने के बाद प्रस्णात जिन्ह किजे तीसरा वह पटा के देख रहा है वह क्या देख रहा है चोथा उसका उतर लिखिए कौन किताब पड़ रहा था पांचमा तन्माई मेरे पास से कब चला गया प्रस्णात जिन्ह सबी वाक्य के पिछे लिखना है पतं कहां ओड रही थी आप प्रश्णा जह कहांई पड़िये उचित सिर्षक दीजे एवं चचा करके प्रश्णों का निर्मान कीजे तथा उत्तर लिखे तो यह कहांई आपको पड़नी है मैं आपको उसका सिर्षक बताऊं तो यह तेनाली रामा की कहांई है जो आपने टीवी पर देखी होगी तो इसका सिर्षक हम दे सकते हैं तेनाली रामा की चतूराई प्रश्णा लिखे प्रश्णा एक सेवक्षे कौनसा अपराद हुआ आप कहानी परते जाएंगे तो उसका उत्तर भी मिल जाएगा सेवक्षे राजा का प्रिय काज का मोर तूट गया राजा ने सेवक को क्या सजा दी अंत में प्रश्णा चिन्हा लिखे उतर राजा ने छे महिने के लिए सेवक को कारागार में डलवा दिया तीसरा बाल उध्यान में क्या हो रहा था उत्तर लिखें बाल उध्यान में बच्चे नाटक खेल रहे थे चोथा लिखें तेनाली रामा राजा कृष्णा देव को बाल उध्यान में क्यों ले गया तेनाली राम राजा कृष्णा देव को बाल उध्यान में इसे लिए ले गया कि वो उसे समझाना चाता था कि न्याई करते समय राजा का मन बालक जेशा निर्मल होना चाहिए पाच्मा तेनाली राम बालक को कौन सी सजा दिलाना चाहते थे उत्तर लखिए तेनाली राम यह सजा दिलाना चाहते थे कि उध्यान में किये गए नाटक को वो दरबार में फिर से दोहराईए छठा न्याई करते समय राजा का मन कैसा होना चाहिए तो मैंने आगे लिखाया है न्याई करने ते समय उत्तर लिखिए राजा का मन बच्चे जिलसा निर्मल होना चाहिए स्थात्मा लिखिए राजा को राजा ने सेवक को क्यों रिहा कर दिया उत्तर लिखिए क्योंकि उसने पहली बार यह मामूली अपराद किया था तो विद्याथी मित्र यहां पर हमारा यह गद्य कहानी पूर्ण होता है तो हम आगे के पाट के साथ दूश्रे पिरियड में मिलेंगे तब तक के लिए आप पढ़ते रहें और जो मैंने लिखने को कहा है वो लिखिएगा अस्तु जैहिन जै भारत